आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रूमा पाठक, भुवनेश्वर ब्लेसिंग टीम से। The Buddha's wife, the path of awakening together के आठवें अध्याय के बारे में आज हम जानेंगे। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। प्रजापति जी और कुछ सेविकाएँ यशोधरा जी और उनके बेटे राहुल के देखरेख में लगी हुई थी। उन पर नज़र रखा करती थी, लेकिन वे सबको काफ़ी कठिनाई हो रही थी उनके साथ रहने में और उनकी देखरेख करने में। यशोधरा जी का स्वभाव सबके प्रति काफ़ी पीड़ादायक हो गया था। सबसे कटी कटी रहती थी, सुस्त रहती थी। किसी के लिए भी उनके साथ अकेले रहना काफ़ी दर्दनाक और दर्दनाक हो गया था। उनके साथ कोई भी पल दो पल गुजारने में काफ़ी कष्टदायक महसूस करता था। और ये सब देखते हुए प्रजापति जी ने उनके मन परिवर्तन हेतु कुछ अन्य महिलाओं के साथ उनका मेल मिलाप बढ़ाना चाहा। उनके साथ प्राचीन देवदार वृक्षों की हरियाली और छांव से युक्त एक उपवन में सभा करने के लिए निर्णय लिया, ताकि वो उस कक्ष से बाहर निकल सके। उस उपवन में एक तालाब था और तालाब के किनारे एक छोटा सा हिंदू मंदिर था, जहाँ यशोधरा जी अपने गर्भ धारण से पूर्व सिद्धार्थ के साथ काफ़ी समय वहाँ बिताया करती थीं। मंदिर में ध्यान और प्रार्थनाएँ किया करती थीं अपनी इच्छा पूर्ति के लिए, अपने गर्भ धारण के लिए। और एक दिन प्रजापति जी उसी उपवन में यशोधरा जी के लिए सारी महिलाओं को एकत्रित करती हैं, महल की सारी सेविकाओं को एकत्रित करती हैं। और प्रजापति जी यशोधरा जी को लेके आती हैं अपनी बाहों के सहारे उस उपवन में। काफ़ी ठंडी हवा चल रही थी। यशोधरा जी उदास थीं, अपना सिर नीचे झुकाए हुए आती हैं दुखी भाव से और आके उस उपवन में बैठ जाती हैं। चारों ओर से सारी महिलाएँ और सेविकाएँ उन्हें घेरा बना के बैठ गई थीं। यशोधरा जी को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो शरीर में जान ही ना हो, चेहरे पे कोई रौनक नहीं थी और आँखें फुली हुई थी, बेजान थी। तभी एक महिला ने अगरबत्ती जलाई और प्रजापति जी ने हिंदू प्रार्थनाओं का उच्चारण प्रारंभ किया। जैसे ही प्रजापति जी प्रार्थनाएँ और सामूहिक मंत्र उच्चारण शुरू करती हैं, मानो उस उपवन में एक नई ऊर्जा आ जाती है। उस उपवन और मंत्र उच्चारण से, उस उस उपवन में प्रार्थना से प्राचीन वृक्षों में, तालाब में, मंदिर के चारों ओर एक सकारात्मक ऊर्जा आ जाती है। चारों तरफ़ उस दिन सुबह में प्रार्थना और सामूहिक मंत्र उच्चारण के प्रभाव से मानो एक साथ पृथ्वी और प्राकृतिक की दोनों ऊर्जा महिलाओं की सभा में फैलने लगी थी। लेकिन यशोधरा जी के आँसू रुक नहीं रहे थे, वो रोए जा रही थी। लेकिन कुछ समय बाद उन्हें कुछ अलग सा महसूस हुआ।
कुछ अलग सा भाव उनमें आ रहा था। उस दिन की सुबह काफ़ी छोटी सी सभा थी उस दिन की सुबह की। भले ही सभा छोटी थी, परंतु काफ़ी असरदायक थी, शांतिदायक थी। और तभी सभी महिलाओं ने ये निर्णय लिया कि वे फिर से शाम में मिलेंगी, ताकि वो अपने धार्मिक कर्म कांड संपन्न करके शाम में करने वाली गतिविधियों की रूपरेखा तय कर सकें। वे सब निर्णय लेती हैं कि सुबह की प्रार्थना, सुबह की सभा प्रार्थना देवी देवताओं से पूरे दिन के लिए सहायता मांगने हेतु की जाएगी और शाम की सभा दैनिक कृपाओं हेतु देवी देवताओं का आभार व्यक्त करने हेतु आयोजित की जाएगी। प्रत्येक सुबह सहायता हेतु प्रार्थना, प्रत्येक शाम आभार व्यक्त करने के लिए प्रार्थना। इस सभा को वे उपवन में किया करती थीं और इससे उन महिलाओं के बीच एक करुणा और दया का भाव बनते चला गया। वे अपना दुख सुख एक साथ साझा किया करती थीं। उनके इस सभा के इन रोचक तथ्यों के साथ ये अध्याय का यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।